ये हैं प्रकाश राज, जिन्हें आपने कई सारी फिल्मों में देखा होगा। प्रकाश राज की कहानी कुछ ऐसी है कि उन्होंने तमिल डायरेक्टर के बालाचंदर की सलाह पर अपना सरनेम बदलकर राज कर लिया था। प्रकाश राज अपनी दमदार एक्टिंग के लिए जाने जाते हैं और अब तक कई सारे अवार्ड्स अपने नाम कर चुके हैं, जिनमें पाँच नेशनल फिल्म अवार्ड्स शामिल हैं, छः नंदी अवार्ड शामिल हैं, eight Tamil Nadu state film awards हैं और पाँच film fair award south India के लिए जो मिलते हैं वो शामिल हैं और और भी कई अवार्ड्स इन्हें मिलते रहे हैं। प्रकाश राज की अगर पर्सनल लाइफ की बात करें तो वो काफ़ी उतार चढ़ाव से भरी रही है। उन्होंने साल उन्नीस सौ चौरानवे, नाइनटीन नाइन्टी फोर में तमिल एक्ट्रेस ललिता कुमारी से शादी की। शादी के बाद दोनों के तीन बच्चे हुए, दो बेटियां मेघना और पूजा और एक बेटा सिद्धू। लेकिन उनकी ज़िंदगी में उस समय दुखों का पहाड़ टूट पड़ा जब उनके बेटे का पाँच साल की उम्र में निधन हो गया। प्रकाश राज ने उस वक्त बताया था कि उन्होंने अपने खेतों में अपने बेटे को जलाया था। उन्होंने कहा था कि मैं कई बार वहां जाकर बैठता हूं और वहां मुझे लगता है कि मैं कितना लाचार हूं, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, ये बहुत छोटी सी है, नेचर के सामने आप बहुत कमज़ोर हैं, मुझे अपनी बेटियों से बहुत प्यार है, लेकिन अब भी मैं अपने बेटे को बहुत याद करता हूँ। प्रकाश राज ने टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए एक इंटरव्यू में बताया था कि किस तरह साल 2004 में उनके बेटे के निधन के बाद उनकी ज़िंदगी बदल गई। उन्होंने बताया था कि वो केवल पाँच साल का था और एक फुट ऊंची टेबल पर चढ़कर पतंग उड़ा रहा था और तभी उस पर से गिर गया। कुछ महीने बाद उसे दौरे पड़ने लगे, जिसके बाद उसका निधन हो गया। कोई नहीं समझ पाया कि वजह क्या थी। उसकी मौत किसी भी दुख से ज़्यादा बड़ी थी और अब मैं ज़िंदगी को हल्के में कभी लेता नहीं। बेटे की मौत के बाद प्रकाश राज और उनकी पत्नी के रिश्ते में भी बदलाव आया। दोनों ने अपनी शादी को बचाने की कोशिश की, लेकिन वो इसमें सफल नहीं हुए और साल 2009 में प्रकाश राज का ललिता कुमारी से तलाक हो गया। पहली पत्नी से तलाक के बाद साल 2010 में उन्होंने बॉलीवुड कोरियोग्राफर पोनी वर्मा से शादी कर ली, जो उम्र में उनसे 12 साल छोटी हैं। प्रकाश ने बताया कि उनकी मुलाकात पोनी से उस वक्त हुई जब वो पहली पत्नी के साथ तलाक का केस फाइल कर चुके थे। प्रकाश राज बताते हैं कि पोनी मेरी एक फिल्म में कोरियोग्राफिंग कर रही थी। मैंने अपनी माँ और अपनी बेटियों से इस बारे में बात की और उन्हें बताया कि मैं फिर से शादी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं चाहता था कि पोनी मेरी बेटियों के साथ समय बिताए। पोनी मेरी पहली पत्नी और बेटियों से मिली और उन्होंने कहा कि पापा, आपको फिर से शादी कर लेनी चाहिए। और इसके बाद प्रकाश और पोनी ने 24 अगस्त 2010 के दिन शादी कर ली और दोनों का एक बेटा वेदांत भी है। प्रकाश राज अक्सर सुर्खियों में बने रहते हैं अपनी खुली विचारधारा के चलते। अक्सर वो सरकार से सवाल करते हैं। बहुत से मौक़ों पर वो दिखाई दिए हैं जबकि सरकार की तरफ से कोई जवाब नहीं आया तो उन्होंने बहुत ही ज्वलंत मुद्दे उठाए हैं। बहुत सारे लोग उन्हें फॉलो करते हैं और इस बात के लिए मानते हैं कि प्रकाश राज जब तक जनता के हित की बात करते हैं और कई मायनों में वो अक्सर विपक्ष की भूमिका भी निभाते हैं, कई मायनों में वो मीडिया की भूमिका भी निभाते हैं और कहा जा सकता है कि वो सही मायने में समाज का ख्याल रखने वाले एक ऐसे अभिनेता हैं जिन्हें समाज के हर वर्ग की चिंता है। अक्सर अपने बयानों की वजह से सुर्खियों में रहते हैं क्योंकि उनके बयान काफ़ी खुली विचारधारा के हैं और सीधे तौर पर सरकार से सवाल उठाते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी इसी वक्त इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि जैसे ही हम कोई वीडियो कभी पोस्ट करें तो वो तुरंत आप तक पहुँच सके।